Please subscribe my channel, hit the bell icon button, share and like my videos. Thank you. नमस्कार दोस्तों, मैं Ramesh गुप्ता एक बार फिर अपने चैनल greenthumbramesh से आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये एक नाशपाती का पेड़ है जिसके ऊपर <clears throat> मैंने मल्टीपल Grafting की थी फरवरी के महीने में। ये पुराना पेड़ है और इसको मैं धीरे धीरे जो है कन्वर्ट करता जा रहा हूँ एक नए पेड़ के रूप में, जिसमें अच्छी वैरायटीज़ की और अर्ली वैरायटीज़ नाशपाती की इस पर लगाई हैं। और आप देख सकते हैं कि सारी की सारी जो Grafting है वो कामयाब हो गई है और बहुत हरी भरी है। आप देख रहे हैं कि मैंने पहले इसको टॉप से बदला धीरे धीरे, अब टॉप से डाउन में लाते हुए यहाँ देख लीजिए कितनी Grafting मैंने की है। और अभी पॉलीथीन भी चढ़ा है जिसको कि जून महीने में हटाऊंगा, और सभी में स्प्राउटिंग हो गई है। दोस्तों, ये तो बहुत अच्छी बात है। असली मुद्दा मेरा जो इस वीडियो में बताने का है कि जब किसान भाई, बागवान भाई अपने पेड़ों पे Grafting करते हैं या पौधा कहीं से लाते हैं तो उसके बाद फरवरी महीने में के बाद यानी कि मार्च महीने में उसमें स्प्राउटिंग होनी शुरू होती है। और क्योंकि नेचर बड़ी हेल्पफुल हो रही है, टेम्परेचर मॉडरेट होता है और हवा में आर्द्रता भी होती है, ज़मीन में भी रस होता है, तो बड़ी तेज़ी से पौधा फैलता है। उस समय हमें कुछ ध्यान देने के लायक बातें हैं जिसकी ओर ज़रूर हमें ख्याल करना चाहिए। जैसे ही कोई Grafting कामयाब हो जाती है तो जो नीचे Grafting के पोर्शन से नीचे का जो पोर्शन बचा होता है उसमें बर्ड्स होते हैं और बर्ड्स भी स्प्राउट कर जाते हैं। Grafting के जख्म को भरने में टाइम लगता है और स्प्राउटिंग तो हो जाती है शुरू, लेकिन उसके साथ साथ ही जो उसके डाउन में नीचे और नए जो शूट्स निकलने शुरू हो जाते हैं। और अगर हम ना ध्यान दें तो जैसे एक शूट यहाँ निकला है, अगर हम ध्यान ना दें तो हम देखेंगे एक डेढ़ महीने के बाद अगर ये जो नीचे से आ, शूट निकला है ये बड़ी तेज़ी से फैलेगा, वाटर शूट बन जाएगा और ऊपर जो निकली हुई कोंपल है, निकली हुई जो कोंपलें हैं उनको भी सुखा देगा। तो इसमें क्या करना चाहिए कि जैसे ही हमारी ये Grafting कामयाब हो गई है तो उसके बाद रेगुलर विज़िट और रेगुलर हर पेड़ पे विज़िट करना चाहिए किसान भाई को। और इस तरह की कोई नीचे से वाटर शूट निकला है, जैसे मैं अभी यहाँ दिखा रहा हूँ, तो ऐसे वाटर शूट को आप अपने हाथ से हटा दें ताकि पूरे का पूरी जो एनर्जी, पूरे का पूरा रस जो है ऊपर जो न्यू स्प्राउटिंग हुई है उसकी ओर जाए। तो इससे क्या होगा कि आपकी कोई भी कलम सूखने नहीं पाएगी और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। जैसे हर हर टहनी पे आपको चेक करना है तो ये ध्यान ज़रूर दें। जैसे मैं यहाँ बता रहा हूँ, यहाँ भी एक देखो स्प्राउटिंग हुई है और इस स्प्राउटिंग को नीचे की टहनी से आई है। अगर मैं भूल जाऊँ या ध्यान ना दूँ तो इतनी तेज़ी से बढ़ेगी कि धीरे धीरे जो है ऊपर की Grafting या तो कम्प्लीटली सूख जाएगी या बहुत ही कामयाब नहीं होगी। तो इस तरह का जो है आपको रेगुलर रेगुलर ध्यान देना है। जैसे मैं एक और एग्जांपल आपको यहाँ दिखाता हूँ। ये Grafting है जिसको कि लास्ट ईयर किया था, लास्ट टू लास्ट ईयर समझिए, और इसकी ब्रांचेस आई हुई हैं पहले की, पिछले साल की, और इसमें अच्छी स्प्राउटिंग हुई है। लेकिन उस स्प्राउटिंग के साथ साथ ये देखिए वाटर शूट यहाँ निकल आया है। अगर मैं इसको भूल जाऊँ, इन वाटर शूट को भूल जाऊँ, तो देखूँगा कि जो जून जुलाई में ये जो ऊपर की Grafting है ये धीरे धीरे ड्राई होनी शुरू हो जाएगी और सूख जाएगी। तो मेरा फ़र्ज़ है कि टाइम पे ऐसे वाटर शूट्स को मैं हटाता रहूँ, जिससे कि मेरी जो मेहनत है वो बर्बाद ना हो और Grafting भी नाकामयाब ना हो। तो दोस्तों इस चीज़ को आप ज़रूर मद्देनज़र रखिए। और भी बहुत सी इसमें ऐसी स्प्राउटिंग निकल आती है। देखिए यहाँ टिप के ऊपर स्प्राउटिंग शुरू हो गई है और नीचे देखिए कितने वाटर शूट्स इसमें आ गए हैं। और अगर मैं इस Grafting को भूल जाऊं तो देखेंगे कि भाई धीरे धीरे ये नीचे के जो स्प्राउटिंग है, वाटर शूट्स हैं, ये इतने बढ़ जाएंगे कि पंद्रह बीस दिन में ऊपर का ये जो बड उभर रहा है ये सूख जाएगा। तो इसलिए ये नीचे के वाटर शूट्स हटाने बड़े ज़रूरी है। और कितने भारी ये वाटर शूट नुकसान पहुंचा सकते हैं ये आपने पूरा इस वीडियो में देखा है। तो इसलिए इनको मैं अब हटा रहा हूँ ताकि मेरी ये Grafting जो है ये पूरी की पूरी कामयाब हो जाएगी। ये हर हफ्ते अगर हम देखते रहेंगे तो हमारा जो मिशन है वो कामयाब हो जाएगा। पौधे को नया बनाने में, पुराने पौधे को नया बनाने में, और Grafting जो की है इस साल की वो अच्छी चले, सक्सेसफुल चले, तो उसमें भी ये होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो कृपया ज़्यादा से ज़्यादा मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन भी दबाइए। कमेंट बॉक्स में अगर कोई कमेंट है तो उसको ज़रूर लिखिए और वो ज़रूर लिखें उसमें कि आप नेक्स्ट टाइम कौन सा वीडियो एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर के ऊपर देखना चाहते हैं, मुझे बहुत खुशी होगी। तो इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।